दोस्तों नमस्कार, आदाब। मैं हूं फराज चौधरी, आप देख रहे हैं India fire news. बंगाल चुनाव में आपने हर चीज़ देख ली होगी। बंगाल चुनाव में दो चरण के चुनाव हो चुके हैं, अभी छः चरण के चुनाव बाकी हैं। ऐसे में पूरे महीने ये चुनाव प्रक्रिया चलने वाली है, जिसके बाद हमें ये पता चल जाएगा कि इतने बड़े इस घमासान युद्ध में, एक राज्य को जीतने के युद्ध में कौन सी पार्टी विजेता बनेगी। ऐसे में आज मैं आपके लिए खबर लेके आया हूँ जिसमें ममता बनर्जी ने प्रधानमंत्री मोदी पर निशाना साधा है और ये बहुत बड़ा निशाना साधा है। बहुत बड़े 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 सवाल खड़े किए हैं प्रधानमंत्री मोदी को लेकर। तीन सवाल पूछे हैं, जिसके पलटे में भारतीय जनता पार्टी से suvendu adhikari ने भी तीन सवाल ममता बनर्जी के ऊपर साधे हैं। ऐसे में आपने बंगाल चुनाव में देखा होगा कि ये जो मौखिक लड़ाई चल रही है, मुंह ज़बानी वाली लड़ाई चल रही है दो पार्टियों के बीच, दो मुख्य पार्टी पूरी बंगाल राजनीति में इस वक्त, एक तरफ सत्ताधारी TMC पार्टी है जिसमें ममता बनर्जी हैं, दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी है जिसमें प्रधानमंत्री मोदी हों, गृहमंत्री amitshah हों, मुख्यमंत्री यूपी के yogi adityanath हों, suvendu adhikari हों, ये सब खड़े हैं ममता बनर्जी को टारगेट करने में। और साथ में मीडिया भी है, गोदी मीडिया, जिसने लगातार पूरे बंगाल चुनाव में अभी तक ये कोशिश कर रही है कि ममता बनर्जी को बदनाम कर दिया जाए, उन्हें कम्युनल एंगल दे दिया जाए और भारतीय जनता पार्टी को विजेता बना दिया जाए अभी से ही। इसी बात पर ममता बनर्जी ने प्रधानमंत्री मोदी पर भी निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि क्या प्रधानमंत्री मोदी सुपर ह्यूमन है? वो सुपर पावर वाले कोई ह्यूमन है? उनके पास कोई अजीब सी ताकत है कि वो चुनाव होने से पहले ही उन्होंने घोषणा कर दी है कि भारतीय जनता पार्टी जीत जाएगी। और ये बात आपने सुनी होगी, बंगाल चुनाव में रैलीज में प्रधानमंत्री मोदी और भारतीय जनता पार्टी ये कह चुके हैं, आप इसे कॉन्फिडेंस कह लीजिए, ओवर कॉन्फिडेंस कह लीजिए, उन्होंने साफ कर दिया है कि बंगाल राजनीति, बंगाल चुनाव में भारतीय जनता पार्टी दो सौ से ज़्यादा सीटें जीतने वाली है। यहाँ तक कि हद जब हो जाती है जब प्रधानमंत्री मोदी जी ये बात कह देते हैं कि भाजपा सरकार बंगाल में बनने के बाद वो शपथ ग्रहण समारोह में भी जाएंगे। मतलब आप देखिए, इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस आखिर भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री मोदी को किस चीज़ पर है। ज़मीनी स्तर पर अगर आप जाकर देखें, सोशल मीडिया पर रिपोर्टिंग, गोदी मीडिया की नहीं, सोशल मीडिया की रिपोर्टिंग आप देखेंगे तो वहाँ पर किस तरीके की बयानबाजी चल रही है BJP को लेकर, वो बात सुनकर शायद सब चीज़ सब चीज़ें साफ हो जाती हैं। प्रधानमंत्री मोदी जी का ये कहना, गृह मंत्री amitshah का ये बात कहना, पूरी भारतीय जनता पार्टी का पार्टी का ये बात कहना, कहीं ना कहीं दिमाग में एक बात, एक प्रश्न भी पैदा करती है ई वी एम को लेकर।
ई वी एम को आपने देखा धांधलेबाजी हो, असम में आपने देख लिया, बंगाल में भी जब चुनाव चल रहे हैं अभी दो चरण में, दो चरण में आपने देखा जब लोग पोलिंग रूम पोलिंग रूम से बाहर आ रहे थे तो उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया था कि ई वी एम मशीन में खराबी है। जब वो किसी और पार्टी का बटन दबा रहे थे तो कभी भारतीय जनता पार्टी की पर्ची बाहर आ रही थी, तो कभी भारतीय जनता पार्टी के आगे बीप बज रही थी और लाइट जल रही थी, मगर बटन दूसरी पार्टी को दबाया जा रहा था। आखिर ये कैसे? कहीं ना कहीं ये कुछ दाल में काला पैदा करता है पूरे बंगाल की राज्य की जनता के मन में और साथ में पूरे देश की जनता के मन में भी। ऐसे में ममता बनर्जी का सवाल उठाना कि क्या प्रधानमंत्री सुपर ह्यूमन है जो चुनाव पूरे होने से पहले ही उन्होंने घोषणा कर दी है। इसके बाद आपको ये भी याद दिलाना ज़रूरी है कि अभी छः फेज़ के चुनाव बाकी हैं बंगाल में। अभी दो ही फेज़ के चुनाव पूरे हुए हैं, अभी छः फेज़ के होने हैं जो कि पूरे महीने चलेंगे। इसके बाद अब आते हैं बात जो मौखिक ये जो आ, आप कह सकते हैं एक दूसरे को ताने मारना, एक दूसरे को टारगेट करना मुँह ज़बानी तौर पर, ये भारतीय जनता पार्टी और TMC के बीच बखूबी रूप से चल रहा है। ऐसे में अब आगे बात आती है, हुगली ज़िले के खानाकुल में रविवार को चुनाव चुनावी रैली को संबोधित करते हुए ममता बनर्जी ने इंडियन सेक्युलर फ्रंट यानी I S F के प्रमुख और फुरफुरा शरीफ के अब्बास सिद्दीकी का नाम लिए बिना कहा कि भाजपा ऐसे लोगों को अल्पसंख्यक मतों से सेंध लगाने के लिए पैसा दे रही है। इसके बाद जाहिर सी बात है भारतीय जनता पार्टी भी पीछे नहीं रहेगी। pm modi ने शनिवार को बंगाल में एक चुनावी रैली में ममता पर हमला करते हुए कहा था कि दीदी ने हार मान ली है। मोदी ने आगे कहा कि वह पश्चिम बंगाल में भाजपा सरकार के होने वाले शपथ ग्रहण समारोह में भी शामिल होंगे और अपनी सरकार से फौरन ही प्रधानमंत्री किसान निधि किसान निधि योजना लागू करने के लिए कहेंगे। ये बात प्रधानमंत्री मोदी ने कही है। आप कहो तो मैं दोबारा भी सुना सकता हूं, जहां वो कह रहे हैं कि बंगाल में भाजपा सरकार बनने के बाद वो शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होंगे। दोबारा एक बात सुन लीजिए कि चुनाव अभी चल रहे हैं बंगाल में और चुनाव पूरे होने से पहले ही प्रधानमंत्री मोदी जी ये बयान दे रहे हैं। पूरे देश को रिप्रेजेंट करते हैं प्रधानमंत्री जी और उनके मुंह से ये बयान आना। साथ में फिर ये भी कह रहे हैं कि वो राज्य में प्रधानमंत्री किसान निधि योजना भी लागू करवाएंगे। किसान निधि योजना सौ से ज़्यादा दिन, चार महीने से ज़्यादा के दिन हो गए हैं किसान आंदोलन को चलते हुए। दिल्ली की सरहदों पर किसान लगातार सरकार से बात करने के कोशिश कर रहे हैं, सरकार से अपनी बात मनवाने की कोशिश कर रहे हैं, मगर फिर भी सरकार चुनावी रैलीज में, चुनाव के इलेक्शंस में अपने आप को व्यस्त कर रखा है सरकार ने कि वो किसान तक की बात नहीं सुन पा रही है और राज्य में अलग अलग राज्यों में जाकर ये ऐलान कर रही है कि वो किसानों के लिए ये करेंगे, किसानों के लिए वो करेंगे, मगर जो दिल्ली की सरहदों पर किसान बैठे हैं उनके लिए वो कुछ नहीं करेंगे। शायद वो किसान हो ना। भारतीय जनता पार्टी ने तो यही साबित किया है पिछले कुछ दिनों में, जब से किसान आंदोलन चला है, उन्हें आतंकवादी कहा गया है, उन्हें नक्सलवादी कहा गया है, उन्हें खालिस्तानी कहा गया है, किसान तो उन्हें कहा नहीं गया है। खैर आगे सुनिए।
इसके बाद ममता बोलती हैं, मोदी शाह की सिंडिकेट सेंट्रल एजेंसी से विपक्ष को डरा रही है। ऐसे में बंगाल के सियासी घमासान में जुबानी जंग ते, जुबानी जंग तेज है। रविवार को तृणमूल कांग्रेस और भाजपा ने एक दूसरे पर जमकर निशाना साधा। मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने हावड़ा में रैली के दौरान कहा कि मोदी सिंडिकेट वन और amitshah सिंडिकेट टू हैं। दोनों सेंट्रल एजेंसियों को अभिषेक, सुदीप और स्टालिन की बेटी के घर भेज रहे हैं। विपक्ष को डराने की कोशिश कर रहे हैं। चुनाव के दौरान पुलिस ऑफिसर्स के तबादले भी किए जा रहे हैं। और आपने ये बाखूबी तौर से देखा होगा दोस्तों कि चुनाव टाइम पे जब भी भारतीय जनता पार्टी की टक्कर में किसी राज्य में कोई पार्टी आती है, कोई कैंडिडेट आता है, तो वहाँ पर ये चीज़ ज़रूर सामने आती है कि विपक्ष पार्टी के जो नेता हैं, अन्य बड़े बड़े नेता हैं जो चुनाव मैदान में हैं, जिनसे पार्टी को लगता है चुनाव में ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ने वाला है, उन सब नेताओं के घर छापे पड़वा दिए जाते हैं, रेड पड़वा दी जाती है। कभी एन आई ए की रेड होती है, कभी सी बी आई की रेड होती है, तो कभी इनकम टैक्स की रेड हो जाती है। ऐसे में ममता बनर्जी ने इस बात पर कठिन सवाल उठाए हैं प्रधानमंत्री मोदी जी की नीतियों पर। आगे सुनिए। इसके बाद शुभेंदु का पलटवार। शुभेंदु इस पर क्या कहते हैं? ममता पर पलटवार करते हुए भाजपा नेता suvendu adhikari ने राज्य सरकार पर बड़े आरोप लगाए हैं। एक बार पूरी बात सुनने से पहले ध्यान रख लीजिए, याद कर लीजिए, suvendu adhikari हाल ही में TMC पार्टी छोड़कर आए एक बागी नेता हैं। वो TMC में कई साल काम कर चुके हैं। उन्होंने कहा कि कोयला घोटाले में बंगाल के मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और राज्य सरकार की मिली भगत साबित हो चुकी है। घोटाले के नौ सौ करोड़ ममता के भतीजे अभिषेक बनर्जी के पास हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में शुभेंदु के साथ दिनेश त्रिवेदी और BJP के केंद्रीय सह प्रभारी अरविंद मेनन भी मौजूद थे। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में suvendu adhikari ने ममता बनर्जी और उनके भतीजे पर आरोप लगाए हैं कि नौ सौ करोड़ उन लोगों के पास है कोयला घोटाले के। इसके बाद ममता ने जो तीन सवाल भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री पर खड़े किए, वो सवाल क्या थे वो सुनिए। पहला सवाल था, केंद्र सरकार झूठ बोल रही है, भाजपा किसानों को पैसा देने के बड़े बड़े दावे कर रही है, मैंने सरकार को लाभार्थियों की लिस्ट भेजी थी, फिर उन्होंने पैसे क्यों नहीं भेजे? उनके सारे दावे झूठे हैं, वे सिर्फ चुनाव जीतने के लिए खोखले दावे कर रहे हैं। और किसानों के बात पर जितनी भी भारतीय जनता पार्टी द्वारा बात कही जा रही है, वादे किए जा रहे हैं, यकीन मानिए वो खोखले ही लग रहे हैं पूरे देश की जनता को। वो सब झूठे लग रहे हैं, क्योंकि अगर किसानों की इतनी ज़्यादा परवाह है भारतीय जनता पार्टी को, प्रधानमंत्री मोदी जी को, तो आखिर जो चार महीने से किसान आंदोलन पर बैठे हैं दिल्ली की सरहदों पर, उनकी बात सरकार ने अब तक क्यों नहीं सुनी है?
ये बातें, ये सारे वादे बड़े बड़े भारतीय जनता पार्टी जब कहती हुई अच्छी लगती जब उसने किसान आंदोलन को अच्छी तरीके से संभाला होता, किसानों को अच्छी तरीके से संभाला होता। मगर होता क्या है, किसानों के ऊपर लठ बजवाए जाते हैं, किसानों के ऊपर टीयर गैस फिंकवाई जाती है, बैरिकेडिंग लगवाई जाती है, किसानों की लाइट काट दी जाती है, उनका पानी काट दिया जाता है और उसके बाद जो किसान शहीद हो जाते हैं उनके लिए कोई मदद नहीं होती है केंद्र सरकार की तरफ से। तो आखिर किस बात पर किसानों की विश्वास किया, किसानों का ये जो बड़े बड़े वादे किए गए हैं, किसान किस बात पर विश्वास करेगा केंद्र सरकार की। आगे दूसरा, यूपी बिहार के गुंडों को बंगाल भेज रही है भारतीय जनता पार्टी। कुछ गुजराती उत्तर प्रदेश और बिहार से गुंडे भेजकर बंगाल पर कब्जा करना चाहते हैं। हम बंगाल को गुजरात की तरह नहीं बनने देंगे। भाजपा यहाँ सांप्रदायिक तनाव पैदा करना चाहती है, हम उन्हें उनके मकसद में कभी कामयाब नहीं होने देंगे। तीसरा, ऑडियो टेप के जरिए शुभेंदु का पलटवार। शुभेंदु ने एक ऑडियो टेप का भी जिक्र किया जिसमें घूस लेन देन की कथित बात कही जा रही है। उन्होंने कहा कि TMC ने इस बार चुनाव में उम्मीदवार को गैर आधिकारिक रुपए भेजे हैं, उसके सब आंकड़े हमारे पास हैं, सही वक्त पर हम उसका खुलासा करेंगे। ये रुपए भी गाय तस्करी, कोयला माफिया के जरिए बांटे गए हैं। लगातार मैंने आपको बताया जो मुंह जबानी बहस चल रही है भारतीय जनता पार्टी और TMC के बीच, और ये जो मेन लड़ाई है वो नंदीग्राम की लड़ाई है suvendu adhikari और mamta बनर्जी के आपस में, क्योंकि नंदीग्राम को जीतना दोनों पार्टियों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। एक तरफ mamta बनर्जी हैं जिनके पास मुख्यमंत्री की छवि है, अगर वो हार जाती हैं तो उनकी छवि को बहुत भारी नुकसान हो जाएगा। और नंदीग्राम से TMC से बागी नेता suvendu adhikari हैं, अगर वो हार जाते हैं तो वो ना इधर के रहने वाले हैं ना वो उधर के रहने वाले हैं, क्योंकि TMC उन्होंने छोड़ दी है और भारतीय जनता पार्टी से अगर हार जाते हैं तो हाल आपको पता ही है उनका क्या होने वाला है। इसके बाद भारतीय जनता पार्टी के तीन सवाल, suvendu adhikari ने तीन सवाल क्या रखे। तो शुभेंदु पहला पूछते हैं, गिरफ्तारी आई गिरफ्तार आईसी के करीबी ने भतीजे तक पैसे पहुंचाए हैं। आज अशोक मिश्रा को गिरफ्तार किया गया है, वह पहले डायमंड हार्बर विष्णुपुर में आईसी थे। इसमें केवल अशोक ही शामिल नहीं थे बल्कि नब्बे से पचानवे अधिकारियों के साथ साथ दो चार आईपीएस अधिकारी भी शामिल हैं। दूसरा सवाल वो पूछते हैं, धृतराष्ट्र बनकर रही बनकर नहीं रह सकती हैं mamta बनर्जी। तस्करी को लेकर इतनी बड़ी जाल जालसाजी चल रही थी, लेकिन क्या सीएम को यह मालूम नहीं था? वह धृतराष्ट्र बनकर नहीं रह सकती। मुख्यमंत्री होने की वजह से कार्रवाई उनका कार्रवाई करना उनकी जिम्मेदारी है। वह गृह मंत्री भी थी और उनको उन्होंने अब भाईपों को अपना उत्तराधिकारी बनाया था। पाप से दूरी बनाने के लिए TMC छोड़ी थी suvendu adhikari ने, उन्होंने बयान दिया है, सुनिए। शिक्षकों की नियुक्ति में भी घोटाला हुआ है। जिस तरह से आईसी को गिरफ्तार किया गया है और ऑडियो टेप सामने आए हैं, उससे सारी स्थिति साफ हो गई है और इसी कारण उन लोगों ने TMC ने TMC से नाता तोड़ा है, क्योंकि वे इस पाप के भागी नहीं बनना चाहते थे। suvendu adhikari के बयान है। तो यहाँ सवाल पूछा जाना चाहिए suvendu adhikari से कि आखिर आप कम से कम दस साल तक आप TMC में रहे, ममता बनर्जी के साथ रहे। ऐसे में क्या आपको अभी इसी चुनाव के अंत में, जब चुनाव शुरू होने वाले थे, आपको जब ही याद आया कि TMC में घोटाले हो रहे हैं, TMC पार्टी झूठ बोल रही है, ममता बनर्जी झूठ बोल रही हैं? इससे पहले इतने सालों में, इतने समय में कभी suvendu adhikari को ये जहन में नहीं आया, उनके दिमाग में नहीं आया कि मुझे TMC छोड़ देनी चाहिए और मुझे भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लेना चाहिए। इसी चुनाव में उसी वक्त पर ऐसा क्यों हुआ जब भारतीय जनता पार्टी नेता तोड़ने की कोशिश कर रही थी, जो कि उसने लगभग हर राज्य में करे हैं दोस्तों। मध्य प्रदेश आप ले लीजिए, राजस्थान आप ले लीजिए, हर जगह ये कोशिश की गई है कि विपक्ष के नेताओं को तोड़ दिया जाए और अपनी पार्टी में शामिल कर दिया जाए, जिससे विपक्ष कमज़ोर हो जाए और चुनाव वो हार जाएं। कई राज्यों में ऐसा भी हुआ कि विपक्ष की सरकार बनने के बाद गिर गई, क्योंकि नेताओं ने उनकी पार्टी को उनकी पार्टी को छोड़ दिया और अपना समर्थन दूसरी पार्टी को दे दिया। ऐसे में क्या सवाल खड़े किए जाएं? ऐसे में क्या ममता बनर्जी के बयान पर विश्वास किया जाए कि क्या भारतीय जनता पार्टी ओवर कॉन्फिडेंस हो रही ओवर कॉन्फिडेंट हो रही है? वो पहले से ही कोई गड़बड़ी कर चुकी है कि वो इतनी ज़्यादा कॉन्फिडेंट है कि वो बंगाल चुनाव जीत जाएगी? या फिर suvendu adhikari के सवालों का जवाब देना पड़ेगा ममता बनर्जी को, भारतीय जनता पार्टी को, चाहे कोयला घोटाले की बात हो, आई सी की गिरफ्तारी की बात हो, इन सब पर इन सब पर कहीं ना कहीं बंगाल चुनाव का एक जो चुनावी मज़ा होता है वो कहीं ना कहीं दब गया है। चुनाव में लोग बड़ी खुशी से अपने वोट डालने जाते हैं अपनी पार्टी को, मगर वहाँ जाकर कभी हिंसा हो जाती है, कभी लड़ाई हो जाती है, कभी ई वी एम धांधलेबाजी हो जाती है। ऐसे में कहीं ना कहीं चुनाव पर से, चुनाव प्रक्रिया पर से लोगों का विश्वास उठ जाता है और लोकतंत्र में लोगों का विश्वास उठ जाना एक सबसे बड़ा सेटबैक होता है। खैर, आप लोगों को ये खबर कैसी लगी आप मुझे कमेंट कर कर बताइए। खबर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, आगे शेयर कीजिए और हमारे channel India fire news को सब्सक्राइब करके bell icon दबाइए ताकि आपको सारी अपडेट्स मिलती रहें। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।